हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। आज हम Psychology का अगला topic स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है संवेगात्मक बुद्धि। इसे Emotional intelligence भी कहते हैं। इससे 1st grade 2016 में हिंदी के पेपर में सब्जेक्ट वाले में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि संवेगात्मक बुद्धि के तत्वों में से कौन सा नहीं है। तो विभिन्न विद्वानों ने इसके अलग अलग तत्व बताए हैं, जिसमें से सेलोवी तथा मेयर से पूछा गया था कि सांवेगिक बुद्धि के निम्न में से कौन से तत्व नहीं हैं। हिंदी के पेपर में 2016 में अपने आप को अभिप्रेरित करना, अपने संवेगों की पहचान करना तथा उनका प्रबंधन करना, ये इसके तत्व हैं। दूसरों को अभिप्रेरित करना, दूसरों के संवेगों को समझना और अंतर्वैयक्तिक संबंध को ठीक ढंग से संचालित करना। तो पहले इससे क्वेश्चन आ चुका है, तो आप ध्यान से पढ़िएगा। 1st grade में ये topic है संवेगात्मक बुद्धि। सबसे पहले आता है संवेगात्मक बुद्धि क्या है। अपने तथा दूसरे व्यक्ति के संवेगों को पहचानने तथा प्रकट करने और उनका नियंत्रण और प्रबंधन करना ही संवेगात्मक बुद्धि कहलाता है। अपन सभी जानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति में संवेग होते हैं और ये संवेग क्षणिक होते हैं। मैकडूगल और गिलफोर्ड ने व्यक्तियों में कुल चौदह प्रकार के संवेग बताए हैं, मैकडूगल और गिलफोर्ड ने। तो अगर हम किसी व्यक्ति का चेहरा देख देख लेते हैं, अगर वो किसी परेशानी में है तो हम तुरंत समझ जाएंगे कि वो किसी परेशानी में है। तो उसके संवेगों को पहचानना तथा उनका नियंत्रण और प्रबंधन करना ही क्या कहलाएगा, संवेगात्मक बुद्धि कहलाता है। कि अपने तथा दूसरे व्यक्तियों के संवेगों को पहचानना तथा उनका उचित प्रबंधन और नियंत्रण करना ही संवेगात्मक बुद्धि है। अब आता है संवेगात्मक बुद्धि कौन से संबंध स्थापित करने में सहायक होती है। तो संवेगात्मक बुद्धि जो है वो अंतर्वैयक्तिक संबंध स्थापित करने में सहायक होती है। संवेगात्मक बुद्धि से ही व्यक्ति व्यक्तिक और सामाजिक जीवन में सफलता प्राप्त कर सकता है। कि व्यक्तियों में विभिन्न प्रकार के संवेग होते हैं। अगर किसी कोई व्यक्ति दुखी है तो उसके संवेगों का नियंत्रण और प्रबंधन करना, अगर किसी से हम लगाव रखते हैं तो उसके दुख में हम भी दुखी होते हैं, तो हमें संवेगों का पता चल जाता है कि वो किस कारण से दुखी हैं। तो संवेगात्मक बुद्धि जो होती है वो अंतर्व्यक्तिक संबंध स्थापित करने में सहायक होती हैं, व्यक्तियों को निकट लाती हैं, उन्हें एक दूसरे से जोड़ती हैं और एक दूसरे के बारे में उन्हें जानकारी प्रदान करने में सहायक होती हैं कि उसे क्या परेशानी है। तो संवेगात्मक बुद्धि व्यक्तियों में अंतर्व्यक्तिक संबंध स्थापित करने में सहायक होती है, संबंधों को ये प्रगाढ़ करती है संवेगात्मक बुद्धि। जिस प्रकार बुद्धि व्यावसायिक जीवन में सफलता का आधार लेती है, व्यावसायिक जीवन कब सफल होता है, बुद्धि के कारण। तो जिस प्रकार बुद्धि व्यावसायिक जीवन में सफलता का आधार लेती है, उसी प्रकार संवेगात्मक बुद्धि व्यक्तिगत और सामाजिक जीवन में सफलता के लिए आवश्यक होती है। संवेगात्मक बुद्धि व्यक्तिगत और सोशल लाइफ में सफलता के लिए आवश्यक होती है। किशोरावस्था में संवेगात्मक बुद्धि के नियंत्रण और प्रबंधन की आवश्यकता होती है। किशोरावस्था में संवेगात्मक प्रदर्शन तीव्र गति से होता है। संवेगों का प्रदर्शन किशोरों द्वारा तीव्र गति से किया जाता है, कभी क्रोध कभी प्रेम संवेग। तो किशोरावस्था में संवेगात्मक बुद्धि के नियंत्रण की अधिक आवश्यकता होती है। फिर आती है संवेगात्मक बुद्धि की विशेषताएं क्या होती हैं। संवेग जो हैं अचानक उत्पन्न होते हैं, कभी भी क्रोध आ सकता है।
और विभिन्न प्रकार के संवेग हैं, ग्लानि, ममता, ममत्व। तो संवेग जो हैं वो अचानक उत्पन्न होते हैं और संवेगों में तीव्रता होती है, तीव्र गति से उत्पन्न होते हैं, तीव्रता की दर अधिक होती है, प्रदर्शन की दर। और संवेग क्षणिक होते हैं, हमेशा के लिए नहीं होते हैं, थोड़ी देर के लिए होते हैं। गुस्सा आता है तो भी थोड़ी देर बाद वो शांत हो जाता है। तो संवेग क्षणिक होते हैं और संवेगों से मानसिक और शारीरिक परिवर्तन आते हैं। संवेगों से मानसिक और शारीरिक परिवर्तन आते हैं। अधिक क्रोध आ जाता है तो तनाव हो जाता है मन में, शारीरिक परिवर्तन भी आते हैं। तो इसकी विशेषताएं क्या है? संवेग जो है वो अचानक उत्पन्न होते हैं, संवेगों में तीव्रता होती है, संवेग कुछ समय के लिए ही होते हैं, क्षणिक होते हैं और संवेगों से मानसिक और शारीरिक परिवर्तन आते हैं। और संवेगात्मक बुद्धि ही हमें बताती है कि कोई व्यक्ति जीवन में कितना सफल होगा। संवेगात्मक बुद्धि से हमें पता चल जाता है कि कोई व्यक्ति जीवन में कितना सफल होगा। अब आप देखिए संवेगात्मक बुद्धि के बारे में सबसे पहले किसने बताया था। इसके दो क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले तो आता है संवेगात्मक बुद्धि के बारे में सबसे पहले किसने बताया, तो पीटर सोल्वी और जॉन मेयर ने सबसे पहले संवेगात्मक बुद्धि के बारे में बताया था और ये अमेरिका के थे। पीटर सोल्वी और जॉन मेयर ने सबसे पहले संवेगात्मक बुद्धि के बारे में बताया, जो कि ये दोनों अमेरिका के थे। जबकि संवेगात्मक बुद्धि का प्रतिपादन उन्नीस सौ पचानवे में डेनियल गोलमैन ने किया था। सबसे पहले तो पीटर सोल्वी और मेयर ने बताया कि ये संवेगात्मक बुद्धि नाम की भी कोई चीज़ होती है। फिर इसके बाद जब पता चला कि हाँ होती है, तो फिर संवेगात्मक बुद्धि का जो प्रतिपादन किया था वो उन्नीस सौ पचानवे में पाँच साल बाद, या उन्नीस सौ नब्बे में बताया था पीटर सोल्वी और मेयर ने। फिर उन्नीस सौ पचानवे में पाँच साल बाद संवेगात्मक बुद्धि का प्रतिपादन डेनियल गोलमैन ने किया था। डेनियल गोलमैन ने अपनी पुस्तक संवेगात्मक बुद्धि बुद्धि लब्धि से महत्वपूर्ण क्यों, डेनियल गोलमैन ने एक पुस्तक लिखी थी, इसका नाम था संवेगात्मक बुद्धि बुद्धि लब्धि से महत्वपूर्ण क्यों। इस पुस्तक में इन्होंने संवेगात्मक बुद्धि शब्द का प्रयोग किया था। याद रखिएगा इसकी पुस्तक का नाम संवेगात्मक बुद्धि बुद्धि लब्धि से महत्वपूर्ण क्यों। इस पुस्तक में डेनियल गोलमैन ने सबसे पहले संवेगात्मक बुद्धि शब्द का प्रयोग किया था। फिर उन्होंने डेनियल गोलमैन ने संवेगात्मक बुद्धि निकालने का सूत्र दिया, संवेगात्मक आयु बटे हुए वास्तविक आयु इंटू सौ। ये है डेनियल गोलमैन का संवेगात्मक बुद्धि का सूत्र। और इंग्लिश में आ जाए तो emotional quotient dividation by certified age multiply by सौ, संवेगात्मक आयु बटे हुए वास्तविक आयु इंटू सौ। और इसे संवेगात्मक बुद्धि लब्धि को जो EQ से इसे प्रदर्शित करते हैं, इसे Emotional quotient कहते हैं। EQ से संवेगात्मक बुद्धि को प्रदर्शित किया जाता है और बुद्धि को IQ से करते हैं, जबकि संवेगात्मक बुद्धि लब्धि को EQ से करते हैं। अब आता है संवेगात्मक बुद्धि को EQ से प्रदर्शित किया जाता है, जिसकी फुल फॉर्म होती है Emotional quotient. अब आप देखिए शैक्षिक लब्धि निकालने का सूत्र सबसे पहले सिरिल बर्ट ने दिया था। ये तो संवेगात्मक बुद्धि हुई, डेनियल गोलमैन ने सूत्र दिया इसका। फिर आया तो शैक्षिक लब्धि निकालने का सूत्र सबसे पहले किसने दिया था? याद रखिएगा सिरिल बर्ट ने शैक्षिक लब्धि निकालने का सूत्र दिया था। शैक्षिक आयु बटे हुए वास्तविक आयु इंटू सौ, यह है शैक्षिक लब्धि निकालने का सूत्र जो कि सिरिल बर्ट ने दिया था।
अब आते हैं इसके तत्वों में। विभिन्न विद्वानों ने अलग अलग तत्व बताए इसके। सबसे पहले सेलोवी तथा मेयर ने सांवेगिक बुद्धि के पांच मुख्य तत्व बताए हैं। सेलोवी तथा मेयर ने संवेगात्मक बुद्धि के पांच मुख्य तत्व माने हैं, जिसमें पहला आता है अपने आप को अभिप्रेरित करना। यह है संवेगात्मक बुद्धि का मुख्य तत्व, अपने आप को अभिप्रेरित करना। किसी चीज़ को पाना चाहते हैं, किसी चीज़ के बारे में प्रयास कर रहे हैं तो अपने आप को पहले अभिप्रेरित करने की ज़रूरत पड़ती है। तो पहला तो पहला तत्व है इसका अपने आप को अभिप्रेरित करना, अपने संवेगों की पहचान करना तथा उनका प्रबंधन करना। कौन सा संवेग उत्पन्न हुआ है उसकी पहचान करना तथा उसको सही दिशा में उसको मैनेज करना। दूसरों को अभिप्रेरित करना, यह भी संवेगात्मक बुद्धि का मुख्य तत्व है। दूसरों को अभिप्रेरित करना अच्छे लक्ष्य के प्रति, और दूसरे के संवेगों को समझना, उसी की परेशानी क्या है, उसे कैसे सोल्व आउट किया जा सकता है, तो दूसरे संवेगों को पहचानना भी सांवेगिक बुद्धि का मुख्य तत्व है। फिर अगला तत्व आता है अंतर्वैयक्तिक संबंध को ठीक ढंग से संचालित करना। ये इसके पांच तत्व हैं सेलोवी तथा मेयर के अनुसार। अपने आप को अभिप्रेरित करना, अपने संवेगों की पहचान करना तथा उनका प्रबंधन करना, दूसरों को अभिप्रेरित करना, दूसरों के संवेगों को पहचानना और अंतर्वैयक्तिक संबंध को अच्छे ढंग से संचालित करना। यह है सेलोवी तथा मेयर के अनुसार संवेगात्मक बुद्धि के तत्व। अब आते हैं हे ने, ये हे विद्वान का नाम है, मनोवैज्ञानिक का। हे ने संवेगात्मक बुद्धि के चार तत्व बताए हैं। सेलोवी तथा मेयर ने तो पांच बताए थे, जबकि हे ने संवेगात्मक बुद्धि के चार तत्व बताए हैं, जिसमें है स्वजागरूकता, सामाजिक जागरूकता, स्व प्रबंधन और संबंध प्रबंधन। ये चार तत्व बताए हैं हे ने संवेगात्मक बुद्धि के: स्व जागरूकता, सामाजिक जागरूकता, स्व प्रबंधन और संबंध प्रबंधन। इन चारों तत्वों के अंतर्गत हे ने सोलह उप तत्वों का उल्लेख किया है। ये चार जो तत्व बताए हैं हे ने संवेगात्मक बुद्धि के, इन चार तत्वों के अंतर्गत हे ने इसके सोलह उप तत्वों का उल्लेख किया है। याद रखिएगा, हे के द्वारा बताए गए संवेगात्मक बुद्धि के चार तत्वों के अंतर्गत सोलह उप तत्वों का उल्लेख किया गया है। फिर इसके बाद आते हैं गोलमैन तथा बोयातिज ने संवेगात्मक बुद्धि को परिभाषित करते हुए लिखा है कि संवेगात्मक बुद्धि स्वजागरूकता तथा स्वप्रबंधन और सामाजिक जागरूकता तथा सामाजिक कौशलों के सही समय पर प्रभावी ढंग से प्रयुक्त करने की दक्षता है। यह परिभाषा दी है गोलमैन तथा बोयातिज ने। संवेगात्मक बुद्धि की परिभाषा देते हुए गोलमैन तथा बोयातिज ने लिखा है कि संवेगात्मक बुद्धि जो है वो स्वजागरूकता तथा स्वप्रबंधन और सामाजिक जागरूकता तथा सामाजिक कौशलों के सही समय पर प्रभावी ढंग से उपयुक्त या प्रयुक्त करने की दक्षता है। यह परिभाषा दी है गोलमैन तथा बोयातिज ने। इसमें यह याद रखना आप कि गोलमैन ने संवेगात्मक बुद्धि की कितनी दक्षताओं को शामिल किया है, जिसने उन्हें जिसे उन्हें पांच उपवर्गों में विभाजित किया गया है। गोलमैन ने संवेगात्मक बुद्धि की 25 दक्षताओं को शामिल किया है, जिन्हें पांच उपवर्गों में विभाजित किया है, मतलब प्रत्येक वर्ग में पांच पांच दक्षताएं शामिल की गई हैं। तो टोटल दक्षताएं हैं संवेगात्मक बुद्धि की 25, जिसे गोलमैन ने शामिल किया है। तो गोलमैन ने संवेगात्मक बुद्धि की 25 दक्षताओं को शामिल किया है, जिसे उन्हें पांच उपवर्गों में बांटा है। पहली आती है स्वजागरूकता।
जिसमें आएगी संवेगात्मक जागरूकता, विशुद्ध स्व आकलन और आत्मविश्वास। ये तो है स्व जागरूकता वाले में। फिर दूसरा वर्ग आएगा इसका स्वनियंत्रण, इसमें आएगा स्वनियंत्रण में विश्वसनीयता, स्वनियंत्रण, विश्वसनीयता, संचेतना, नवाचार और अनुकूलन क्षमता, ये दूसरा है। फिर इसके बाद तीसरा है अभिप्रेरणा वाले वर्ग में, इसमें आएगी उपलब्धि चालक, वचनबद्धता, पहल क्षमता और आशावादिता। ये संवेगात्मक अभिक्षमता है, 25 शामिल की हैं संवेगात्मक बुद्धि में। गोलमैन ने 25 दक्षताओं को शामिल किया है गोलमैन ने, जिसमें आपको ये बता रहा हूँ पांच उपवर्गों में विभाजित किया है। स्व जागरूकता पहला वर्ग है जिसमें आई संवेगात्मक जागरूकता, विशुद्ध स्व आकलन और आत्मविश्वास। फिर इसके बाद आती है स्वनियंत्रण में, स्वनियंत्रण में आएगी आपके स्वनियंत्रण, विश्वसनीयता, संचेतना, नवाचार, अनुकूलन क्षमता। फिर आएगी अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा में है आपके उपलब्धि चालक, वचनबद्धता, पहल क्षमता, आशावादिता। फिर इसके बाद आती है सहानुभूति समूह, इसमें आएगी दूसरों को समझना, दूसरों का विकास करना, सेवा अभिविन्यास, उपयोग में विविधता और राजनीतिक जागरूकता। फिर इसके बाद आता है सामाजिक कौशल। सामाजिक कौशल के अंतर्गत आएगा संप्रेषण, संघर्ष प्रबंधन अर्थात कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट, फिर आएगा नेतृत्व, उत्प्रेरक परिवर्तन, निर्माण बंधन, सहयोग और समूह क्षमता। तो आप ये याद रख लेना, केवल गोलमैन ने सांवेगिक बुद्धि के अंतर्गत कितनी दक्षताओं को शामिल किया है तो 25 दक्षताएं हैं और उन्हें कितने उपवर्गों में बांटा है तो 5 उपवर्गों में बांटा है। फिर इसके बाद आता है वुड और वुड के अनुसार, वुड और वुड के अनुसार संवेगात्मक बुद्धि के 5 तत्व जिन्हें सेलोवी तथा मेयर ने बताया था, उसमें आशावादिता का तत्व शामिल नहीं किया गया है, यद्यपि यह भी संवेगात्मक बुद्धि का एक तत्व है। तो ये लाइन आप याद रखिएगा कि सेलोवी और मेयर ने जो संवेगात्मक बुद्धि के 5 तत्व बताए थे उसमें कहा है वुड और वुड ने कि 5 तत्व तो होते ही हैं, लेकिन उसमें आशावादिता का तत्व भी होता है जिसे कि शामिल नहीं किया गया है। तो ये किसने कहा है? वुड और वुड ने। फिर आता है संवेगात्मक बुद्धि को मापने के सिलसिले में, संवेगात्मक बुद्धि को मापने के सिलसिले में बार ऑन कनाडा में, ये है बार ऑन कनाडा में ट्रेंट विश्वविद्यालय, यहाँ पर एक नैदानिक मनोवैज्ञानिक ने सांवेगिक लब्धि पद का प्रतिपादन किया था। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि संवेगात्मक बुद्धि को मापने के सिलसिले में बार ऑन कनाडा में कौन से विश्वविद्यालय में एक मनोवैज्ञानिक ने संवेगिक लब्धि पद का प्रतिपादन किया था? तो ट्रेंट विश्वविद्यालय में एक नैदानिक मनोवैज्ञानिक ने सांवेगिक लब्धि पद का प्रतिपादन किया था, जिसे Emotional quotient कहते हैं, सांवेगिक लब्धि। जबकि सांवेगिक बुद्धि का प्रतिपादन डेनियल गोलमैन ने किया, जबकि Emotional quotient का प्रतिपादन किसने किया? सांवेगिक लब्धि का नैदानिक मनोवैज्ञानिक ने ट्रेंट विश्वविद्यालय कनाडा में किया था। फिर आता है भारतीय संदर्भ में दिल्ली विश्वविद्यालय के प्रोफेसर एन के चड्डा ने सांवेगिक बुद्धि को मापने के लिए सांवेगिक लब्धि परीक्षण विकसित किया था। भारतीय संदर्भ में दिल्ली के प्रोफेसर, दिल्ली विश्वविद्यालय के प्रोफेसर एन के चड्डा ने सांवेगिक बुद्धि को मापने के लिए सांवेगिक लब्धि परीक्षण विकसित किया था। यह आपका टॉपिक हो गया कंप्लीट, सांवेगिक लब्धि या सांवेगिक बुद्धि। इसके बाद अपन अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको पसंद आ रहा हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें इसे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।